दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं लेजीनेस दूर करने का एक जापानी टेक्निक। दोस्तों, समय-समय पर हम सभी अपने लिए एक नया गोल या चैलेंज सेट करते हैं और अक्सर अंत में हम उन्हें हासिल करने में असफल हो जाते हैं। आप खुद को यह कह के बहलाने की कोशिश करते हैं कि आप अभी इसके लिए तैयार नहीं हैं, आप इसे अगले सप्ताह या अगले महीना या अगले साल करेंगे। तो हम इतनी आसानी से हार क्यों मान लेते हैं? इस सवाल का जवाब बहुत क्लियर है। हम अपने गोल्स को बहुत अधिक और बहुत तेजी से अचीव करने की कोशिश करते हैं, पर जल्द ही हम नई जिम्मेदारी से उब जाते हैं और पुरानी आदतों को बदलना और कुछ नया आजमाना काफी डिफिकल्ट हो जाता है। एज ए रिजल्ट आप अपने गोल्स को गिव अप कर देते हैं। आज मैं आपको लेजीनेस को दूर करने और मनचाही गोल को हासिल करने का एक बेहतरीन तरीका बताने वाला हूं। इस तरीके को आजमाने में एक मिनट से भी कम समय लगता है और इसके रिजल्ट्स काफी प्रभावशाली होते हैं। इस तकनीक को काइजन या एक मिनट का रूल कहा जाता है। काइजन की उत्पत्ति जापान में हुई थी और ये एक ऐसी चीज है जिसे कोई भी अपने जीवन में किसी भी फील्ड में आजमा सकता है। इस वर्ड में दो वर्ड्स जड़े हैं, काई मतलब चेंज और जेन मतलब ज्ञान। इसका मतलब है कि आपको अपना जीवन एकाएक नहीं बदलना चाहिए, बल्कि धीरे-धीरे और समझदारी के साथ नई आदत अपने जीवन में लानी चाहिए। इस तकनीक का आविष्कार मसाकी इमाई द्वारा किया गया था। अब दोस्तों देखते हैं काइजन की ये टेक्निक कैसे काम करती है। इस टेक्निक के तहत आपको हर दिन एक ही समय पर एक मिनट के लिए कुछ नया करने का अभ्यास करना चाहिए, बस केवल एक मिनट के लिए, ना कम ना ज्यादा। इससे शायद ही किसी को भी कोई परेशानी होगी। यहाँ तक कि सबसे आलसी व्यक्ति भी इतने कम समय में दिए गए काम को पूरा कर सकता है। जब हम किसी नए काम या हैबिट को 30 मिनट या एक घंटा करने की कोशिश करते हैं तो हम आमतौर पे कुछ दिनों बाद ही इस नए काम को टालने का बहाना ढूंढने लगते हैं। इसीलिए हमें 60 सेकेंड से ही स्टार्ट करना चाहिए। अब आइए देखते हैं कि टेक्निक काम क्यों करती है। पहली नजर में यह टेक्निक उन लोगों को इनएफेक्टिव लगेगी जो वेस्टर्न कल्चर में पले बड़े हैं, जो ये मानते हैं कि आप केवल हैवी एफर्ट्स करके ही अपने गोल्स को अचीव कर सकते हैं। हालांकि ये बिल्कुल भी सच नहीं है। सेल्फ इंप्रूवमेंट का ये चैलेंजिंग काम आपके एनर्जी को भारी मात्रा में ड्रेन करता है और आपको थका सकता है, चाहे वो कोई फिजिकल एक्सरसाइज करना हो या कोई मेंटल एक्सरसाइज। इसके बजाय आप उस काम को छोटे समय के लिए करें ताकि आपको उसे करके खुशी और संतुष्टि महसूस हो। एक समय में एक छोटा कदम आपको एक सेंस ऑफ अचीवमेंट देगा और कुछ दिनों में आपको पता चल जाएगा कि आप प्रगति कर रहे हैं या नहीं। यह नई हैबिट्स बनाने के लिए बेहद ही जरूरी है। अपने कैपेबिलिटीज में कॉन्फिडेंस रखना और हेल्पलेसनेस वाली फीलिंग को दूर रखना किसी भी प्रोग्रेस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है।
आगे बढ़ने के लिए आपको अचीवमेंट और सक्सेस की भावना का अनुभव करना होगा। जिस क्षण यह पॉजिटिव फीलिंग आपको इंस्पायर करेगी, आप धीरे-धीरे उस गोल या हैबिट पे लगने वाली टाइम को बढ़ाना शुरू कर देंगे और यह एक मिनट देखते ही देखते पांच मिनट और फिर आधे घंटे में बदल जाएगा। तो बस अब आप डिसाइड कर लीजिए कि आपको क्या हासिल करना है और बस एक मिनट के लिए इसे करना शुरू कर दीजिए हर दिन।